नमस्कार साथियों, अनिश कुमार शुक्ल एक बार फिर से स्वागत करता हूं AGRI.THINKERS के लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, कक्षा ग्यारह कृषि वनस्पति विज्ञान, कक्षा ग्यारह कृषि में एक बहुत ही महत्वपूर्ण ये सब्जेक्ट होता है, उसका आज का टॉपिक है सीड यानी बीज। इसमें हम इसका कंप्लीट डिस्कशन देखेंगे, बीज क्या होता है, प्रकार कितने होते हैं, अंकुरण क्या होता है, अंकुरण के कितने प्रकार होते हैं, सारी चीजें हम देखने वाले हैं, बीज के कार्य और सारी चीजें। देखिए यहाँ पर सीधे नोट्स में हमने बीज के क्लासिफिकेशन उसके प्रकार से शुरू किया। आप परिभाषा लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं कि बीज जो है ये पौधे का ऐसा भाग होता है जिससे तने तथा जड़ की उत्पत्ति होती है, ठीक है। यानी जैसे प्रांकुर निकलेगा तना बनेगा, मूलांकुर निकलेगा जड़ बनेगा, ठीक है, ये ध्यान में रखेंगे। अब देखिए प्रकार, तो बीज दो प्रकार का होता है, पहला है डाइकॉट सीड जिसको कहते हैं द्विबीजपत्री बीज, और दूसरा है मोनोकॉट सीड जिसको बोलते हैं एक बीजपत्री बीज। देखिए डाइकॉट को नॉन इंडोस्पर्मिक सीड बोलते हैं क्योंकि यानी इसमें इसे बोलते हैं अभ्रूणपोषी बीज, और जो आपका मोनोकॉट सीड होता है एक बीजपत्री होता है उसको भ्रूणपोषी बीज यानी एंडोस्पर्मिक सीड बोलते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, यहां पर एक बात आप लोगों को ध्यान में रखनी है, एक्सेप्शन में आपका जो डाइकॉट होता है इसके अपवाद में एक्सेप्शन में आ जाएगा अरंडी जिसको बोलते हैं कैस्टर, ठीक है। ये आप लोगों को ध्यान में रखना है क्योंकि इसमें मतलब यही होता है कि इंडोस्पर्म होता है इसमें, लेकिन फिर भी ये डाइकॉट में है, ठीक है। और आपका यहाँ पर मोनोकॉट में एक्सेप्शन में हो जाएगा ऑर्किड, ठीक है। स्ट्रक्चर ऑफ डाइकॉट सीड देखिए, तो यहाँ पर मैंने एक फिगर बना हुआ है, आप लोग देख सकते हैं डाइकॉट सीड की। यहाँ पर इसका इनर वाल है जिसको टेगमेन कहते हैं, यहाँ इसका हाइपोकोटाइल है, ये एक्सिस है, कोटिलेडोनस है, सारी चीजें आप देख सकते हैं, ठीक है। द्विबीजपत्री के देखिए उदाहरण सबसे इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान में रखेंगे। चना मटर जामुन दाल, सरसों आम सेम इमली, ये ट्रिक ऐसे आप टोन से याद करेंगे, चना मटर जामुन दाल, सरसों आम सेम इमली। अब एक बीजपत्री बीज देखिए, तो भ्रूण भोजन जो है वो भ्रूण पोष में एकत्रित होता है, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। जबकि जो आपका डाइकॉट था उसमें भोजन भ्रूण पोष में एकत्रित नहीं होता है, इसमें केवल एक बीजपत्र पाया जाता है जिसे बरुथिका यानी स्कूटेलम कहते हैं, ठीक है। एक बीजपत्री पौधों में सबसे बाहर की ओर एलुरॉन परत पाई जाती है। एलुरॉन एक प्रोटीनियस लेयर होती है, प्रोटीन की बनी होती है, जो एंडोस्पर्म और स्कूटेलम को अलग अलग करने का कार्य करती है। और एक बीजपत्री बीच में पेरिकार्प जिसको आप फल भित्ति बोलते हैं वो और बीज आवरण यानी सीड कोट आपस में जुड़े रहते हैं। ये आप फिगर देख लीजिए, ये मक्के के बीज का है, ठीक है, आप ध्यान में रखेंगे। इसका यहाँ पर पेरिकार्प है सबसे बाहर वाला, ये बीज आवरण है, ये अंदर वाली लेयर जो दिख रही है ये इसका पार्ट इसका भ्रूणपोष वाला है।
और यहाँ पर आपका जो ये दिख रहा है ये आपका मोनोकॉट सीड का ये सारा फिगर आप देख सकते हैं, त्रिगुणित होता है। मक्का का दाना एक सतह फल है क्योंकि इसमें फल भित्ति या बीजावरण आपस में जुड़े रहते हैं। ये देखिए मक्का का ये मैंने बनाया हुआ, आप देख लीजिए। बीजों का अंकुरण देखिए, मेनली जर्मिनेशन दो प्रकार का होता है अंकुरण, भ्रूणीय अक्ष के आधार पर। पहला है भूम्योपरिक अंकुरण यानी एपिजियल जर्मिनेशन, इसमें आपका इमली, कॉटन, कुकुम्बर, पपाया, सेम, कैस्टर इस प्रकार के आ जाएगा। मैंने ट्रिक बनाई है आप लोगों के याद करने के लिए, आईसीपीएससी, आईसीपीएससी, इमली, कॉटन, पपाया और आपका आ, सेम है और कैस्टर है और एक, ठीक है, याद में रखेंगे। और देखिए हाइपोकोटाइल में, हाइपोकोटाइल देखिए नामीय भूम्योपरिक, तो इसमें अंकुरण भूमि के ऊपर होगा और अधोभूमिक यानी भूमि के नीचे अंकुरण होगा हाइपोकोटाइल में। इसमें आपका चना, मटर, मूंगफली, आम, मक्का ये चीजें आ जाएंगी। एक विशेष प्रकार का अंकुरण होता है जिसको कहते हैं वीवीपैरस जर्मिनेशन, इसको वीवीपैरी भी बोलते हैं, पिदरस्थ अंकुरण। जब बीज जो है वो फल के अंदर हो तभी उसी मातृ पौधे पर उसका अंकुरण हो जाता है। इसमें आपका चावल है, नारियल है, राइजोपोरा है। और एक और इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है वीवीपैरी का, मैंग्रोव, सुना होगा आप लोगों ने बचपन में, इसमें भी वीवीपैरिटी पाए, वीवीपैरी पाया जाता है। ये यहाँ पर छोटी सी आपकी बहुत ही प्यारी सा लेक्चर था बीज, देखिए इंपॉर्टेंट है तो आपको पढ़ना है, ठीक है, आपकी एग्जाम की दृष्टि से भी काफी इंटरेस्टिंग है, पढ़ेंगे आपको अच्छे से याद हो जाएगा। अब चूंकि ये मेरे नोट्स हैं तो आप अगर पीडीएफ चाहते हैं, नोट्स वगैरह अपने बनाने चाहते हैं तो पीडीएफ आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पर। उसके लिए आपको ज्वाइन करना है टेलीग्राम चैनल, लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन सेक्शन में, वहां से आप ज्वाइन करेंगे। आज ही पीडीएफ मैं अपलोड करूंगा, वहां से आप डाउनलोड करके अपने नोट्स बना सकते हैं या आप कुछ भी करें प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं, लेकिन आपको नोट्स अपने आप जरूर बनाए, ठीक है। whatsapp group भी ज्वाइन करें, अपने क्वेरीज आप पूछते हमसे सॉल्व करा सकते हैं, लिंक है डिस्क्रिप्शन में। इन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो जरूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें क्योंकि ज्ञान जो है बांटने से बढ़ता है। Thanks for watching, have a nice day, till take care.